हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study factor में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं यूपी टेट के रिजल्ट को लेकर। जैसा कि पहले बताया जा रहा था कि ये जो रिजल्ट है वह तीस तारीख तक देखने को मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। इस रिजल्ट में देरी हो गया है और आज इकतीस तारीख हो चुका है, रिजल्ट अभी तक जारी नहीं हुआ है। तो चलिए जानते हैं कि रिजल्ट में देरी क्यों हो रहा है और यह भी बात चल रही है कि कहीं एग्ज़ाम रद्द तो नहीं होने वाला है। इन सभी टॉपिकों पर बात करेंगे। तो सबसे पहले आप वीडियो को अपने सभी दोस्तों को शेयर करना न भूलें। चलिए देखते हैं कि क्या है पूरी डिटेल्स। तो मैं आपको बता दूं कि इसके रिजल्ट में जो देरी हो रही है उसका प्रमुख का, आ, जो उसका प्रमुख कारण है वह है सरकार की अनुमति। सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार का गठन हो चुका है, मंत्रालय भी बढ़ चुके हैं, लेकिन अभी सरकार की तरफ से पीएनपी, जो पीएनपी के सचिव है अनिल भूषण चतुर्वेदी सर, उनको कोई भी अनुमति अभी तक नहीं दी गई है रिजल्ट को लेकर। आज हुए एक बातचीत में उन्होंने यह बताया कि अभी तक सरकार के द्वारा कोई भी अनुमति नहीं दिया गया है। जैसे अनुमति दिया जाएगा रिजल्ट को जारी कर दिया जाएगा। उनसे एक टेंटेटिव डेट पूछी गई कि एक हफ्ते या दस दिन बाद, तो उन्होंने कुछ भी जवाब देने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा जैसे ही सरकार की अनुमति मिलती है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बात करें रिजल्ट की, रिजल्ट तो बन के तैयार है, रिजल्ट बिल्कुल तैयार है, रिजल्ट बनाने की देरी नहीं है, बस रिजल्ट को जारी करना है। और एग्ज़ाम रद्द वाली बात तो ये बिल्कुल गलत है, एग्ज़ाम रद्द नहीं होने वाला है। तो इस प्रकार से ये हो गए डिटेल्स। और ये बात जो हुआ वह जो वर्तमान में सत्रह बीटीसी बैच के अध्यक्ष हैं रजत सिंह, उन्होंने ये बात किया और बताया कि जो रिजल्ट है उसका, जो यूपी टेट का रिजल्ट है वो तैयार है, बस जैसे ही शासन की अनुमति मिलती है वैसे ही जारी कर दिया जाएगा। और यह बातचीत उनकी पीएनपी के सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी सर से हुई है। और बात कर लेते हैं कितने नंबर बढ़ने की संभावना है। तो जो भी हमारे ओबीसी एससी एसटी के छात्र हैं जिनका 80 नंबर पे रुके हुए हैं और उनको बयासी चाहिए तो वो पास हो सकते हैं, क्योंकि दो से तीन नंबर बढ़ने की संभावना है। इसी प्रकार जो जनरल के छात्र हैं यदि वो अट्ठासी नंबर पे रुके हुए हैं तो उनके दो नंबर बढ़ने के, तीन नंबर बढ़ने के चांस हैं। तो एक दो नंबर से जिनका भी रिजल्ट रुक रहा है वह पास हो जाएंगे, वो बिल्कुल निश्चिंत रहें। इस प्रकार से ये रही आज की पूरी डिटेल। जैसे ही कोई भी अन्य अपडेट आती है UP TET RESULT को लेकर आपके पास वह न्यूज़ मेरे चैनल के माध्यम से पहुंचा दिया जाएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर करना न भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, जय हिंद।